नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे इस YouTube चैनल SANATAN LOK पर। आज के इस वीडियो में हम फिर लेकर आए हैं एक और अति प्राचीन एवं चमत्कारी मंदिर की स्थापना की पौराणिक कथा और उससे जुड़ी रोचक एवं रहस्यमयी जानकारियां। आज हम बात करेंगे नीलकंठ महादेव मंदिर के विषय में। उससे पहले आप सभी से अनुरोध है, जल्दी से इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को भी प्रेस कर दें ताकि आगे आने वाले सभी वीडियोस आप तक सबसे पहले पहुंचें। तो चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो। नीलकंठ महादेव मंदिर Uttarakhand के rishikesh में स्थित है। यह मंदिर rishikesh का एक प्रमुख पर्यटन स्थल है। नीलकंठ महादेव मंदिर rishikesh से साढ़े तीन हजार फीट की ऊंचाई पर स्वर्ग आश्रम की पहाड़ी की चोटी पर स्थित है। नीलकंठ मंदिर भगवान शिव को समर्पित है और इसकी स्थापना की पौराणिक कथा इस प्रकार है। सतयुग के प्रारंभ में समुद्र से अमृत एवं अन्य रत्नों को प्राप्त करने के लिए देवताओं तथा असुरों में समुद्र मंथन के लिए समझौता हुआ था। समुद्र मंथन के लिए मंदराचल पर्वत को मथनी तथा वासुकी नाग को नेति बनाया गया। स्वयं भगवान विष्णु कच्छप अर्थात कछुए का अवतार लेकर मंदराचल पर्वत को अपनी पीठ पर रखकर उसका आधार बने। तब वासुकी नाग को नेति बनाकर एक छोर से देवताओं ने तथा दूसरे छोर से असुरों ने पकड़कर समुद्र मंथन प्रारंभ किया। समुद्र मंथन में सबसे पहले हलाहल विष निकला। उस विष की ज्वाला से सभी देवता तथा असुर जलने लगे और सभी घबराकर इधर उधर भागने लगे और वह हलाहल विष सृष्टि में फैलने लगा। सभी देवता घबरा गए और विचार करने लगे कि इससे सृष्टि का विनाश हो जाएगा। तब सभी मिलकर भगवान महादेव से प्रार्थना करते हैं कि हे महादेव, हमारी रक्षा करें। तब भगवान महादेव माता पार्वती सहित वहां प्रकट हुए और हलाहल विष को अपनी हथेली पर रखकर उस विष को पी गए। तब माता पार्वती ने महादेव के गले पर हाथ रखकर उस हलाहल विष को गले में ही रोक दिया ताकि विष महादेव के पेट तक न पहुंचे, जिसके कारण महादेव का गला नीला हो गया। इसी कारण भगवान महादेव का नाम नीलकंठ पड़ा। जब भगवान महादेव के गले में हलाहल विष की अग्नि बढ़ने लगी, तब महादेव उस विष की अग्नि को शांत करने के लिए Uttarakhand के इन पहाड़ों में तपस्या करने आए और एक वट वृक्ष के नीचे बैठकर कई वर्षों तक यहाँ तपस्या करके इस अग्नि को शांत किया। सभी देवता भगवान महादेव के दर्शन करने यहाँ आए और भगवान शिव ने माता पार्वती सहित सभी को दर्शन दिए और कैलाश पर्वत पर जाने से पहले यहाँ शिवलिंग रूपी एक पिंड को स्थापित किया। वही स्थान आज नीलकंठ महादेव मंदिर के नाम से विख्यात है। दोस्तों, यह थी नीलकंठ महादेव मंदिर की स्थापना की पौराणिक कथा। और अब बात करते हैं इस मंदिर से जुड़े कुछ रोचक तथ्यों के बारे में। rishikesh से नीलकंठ महादेव मंदिर तक पहुंचने के दो रास्ते हैं। यदि आप कार अथवा अन्य किसी साधन से जाना चाहते हैं तो rishikesh से नीलकंठ मंदिर 30 किलोमीटर की दूरी पर पड़ता है। दूसरा रास्ता गंगा जी को पार करके rishikesh और रामझूला के बीच से लगभग 18 किलोमीटर का पड़ता है।
इसमें पहले स्वर्ग आश्रम तक आना होता है। इसके बाद स्वर्ग आश्रम से 10 किलोमीटर की पैदल यात्रा आरंभ होती है, जो घने जंगल से गुजरकर नीलकंठ महादेव मंदिर तक तय की जाती है। यहाँ Brahmakoot, Vishnukoot और Manikoot नाम के तीन विशाल पर्वत हैं। इन तीन पर्वतों के बीच यह नीलकंठ महादेव मंदिर स्थित है। नीलकंठ महादेव मंदिर Pankaja और Madhumati दो नदियों के संगम पर बना हुआ है। स्वयं भगवान शिव ने यहाँ कई सौ वर्षों तक तपस्या की थी। भगवान शिव की तपस्या और कई सौ वर्षों तक उनकी उपस्थिति के कारण यह स्थान परम पावन एवं चमत्कारी है। यहाँ पर आकर दर्शन करने वाले एवं महादेव का जलाभिषेक करने वाले भक्तों की सभी मनोकामनाएं पूरी होती हैं और उनके जन्म जन्मांतर के सभी पाप नष्ट होते हैं। भगवान के गले में जब विष का ताप बढ़ने लगा था तो महादेव का सिर भी गर्म हो गया था। तब देवताओं ने महादेव का जलाभिषेक किया था, जिससे महादेव का ताप कुछ कम हुआ। इसी कारण महादेव का जलाभिषेक किया जाता है। इसके अतिरिक्त बेलपत्र, भांग, आख के फूल एवं धतूरा जैसी ठंडी वस्तुएं भगवान महादेव पर चढ़ाने से महादेव बहुत प्रसन्न होते हैं और मनवांछित फल प्रदान करते हैं। पूरे वर्ष यहाँ पर भक्तों की भीड़ लगी रहती है, किंतु श्रावण मास एवं शिवरात्रि पर यहाँ विशाल मेला लगता है और पूरी दुनिया से महादेव के भक्त यहाँ दर्शन करने आते हैं। नीलकंठ महादेव मंदिर की दीवारों पर बहुत सुंदर एवं उत्कृष्ट नक्काशी की गई है और मंदिर के शिखर पर समुद्र मंथन का दृश्य भी चित्रित किया गया है। नीलकंठ मंदिर से लगभग डेढ़ किलोमीटर की दूरी पर माता पार्वती का एक मंदिर भी स्थित है। मंदिर परिसर में एक प्राकृतिक झरना भी बहता रहता है। भक्तजन यहाँ स्नान करने के पश्चात भगवान महादेव का पूजन करते हैं। दोस्तों, आज की वीडियो में बस इतना ही। आशा करते हैं नीलकंठ महादेव मंदिर की सभी जानकारियां आपको पसंद आई होंगी। वीडियो को लाइक कर दें और ज्यादा से ज्यादा लोगों को शेयर भी कर दें। हम फिर मिलेंगे एक और प्राचीन एवं चमत्कारी मंदिर की स्थापना की कथा के साथ। धन्यवाद दोस्तों।